स्वागत है और आज हम लेकर आए current affairs जो सभी exams के लिए, भले ही आप Rajasthan High Court की तैयारी कर रहे हो, first grade, second grade, REET में, इन सभी exams में आपके काम आएगी। और आप एसएससी, यूपीएससी की भी तैयारी कर रहे हो तो उस पर भी ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं। एसएससी में तो आसानी से पूछ सकते हैं, यूपीएससी थोड़ा ज़्यादा टिपिकल रहता है, बस इतना है। खैर आइए शुरू करते हैं और ये क्वेश्चन आपकी बहुत मदद करेंगे। हम ऑलरेडी ग्यारह पार्ट अपलोड कर चुके हैं, लगभग अब दो सौ क्वेश्चन करीब हो चुके हैं। Let's begin. Delhi के वर्तमान उपराज्यपाल कौन है? ऑप्शन है आदित्यनाथ, सेकंड सुंदरलाल खुराना, तीन विनय कुमार सक्सेना, उपयुक्त में से चौथा उपयुक्त में से कोई नहीं। आपको पता ही है कि दिल्ली में जो वहाँ की गवर्नमेंट है, अरविंद केजरीवाल और उपराज्यपाल, उसके उनके बीच में कुछ ना कुछ चलता ही रहता है। तो काफ़ी फेमस ये नाम है और इसलिए एग्जाम से पूछा जा सकता है। इसका सही आंसर आप तीस सेकंड का पॉज करने के बाद दे सकते हैं। आप क्वेश्चन पढ़िए, तीस सेकंड पॉज करिए और आपको तीस सेकंड में लेकिन आंसर देना है। इसका सही आंसर है Vinay Kumar Saxena. Second, G twenty सम्मेलन का अगला अध्यक्ष कौन सा देश बनेगा? देखिए अभी जी ट्वेंटी सम्मेलन हो रहा है, मैंने ये क्वेश्चन पहले भी पूछा हुआ है। <clears throat> अगर आप इसका सही आंसर दे देते हैं तो बहुत ही बढ़िया बढ़िया है, इसका मतलब आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी है, और नहीं देते तो आपको थोड़ा सा प्रिपरेशन तेज़ करने की ज़रूरत है। मैं आपको बता दूं जी सम, जी ट्वेंटी सम्मेलन का जो अभी हाल फिलहाल के जो अध्यक्ष है वो इंडोनेशिया है, लेकिन अगले अध्यक्ष है ऑप्शन है यूएसए, चाइना, इंडिया, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो अगला अध्यक्ष बनेगा आंसर इंडिया। क्वेश्चन थ्री, धन शोधन निवारण अधिनियम दो हज़ार दो के अंतर्गत ई सी I R क्या है? देखिए एक होती है एफ I R जो पुलिस रजिस्टर करती है, एक होती है ई सी I R. ये पी एम एल ए के अंडर में prevention of money laundering act English में बोलते हैं, हिंदी में धन शोधन निवारण अधिनियम दो हज़ार दो बोलते हैं, और इसको ई डी जो है वो रजिस्टर करती है। तो इसकी फुल फॉर्म पूछी गई है। फुल फॉर्म है इन्फोर, एक ऑप्शन है enforcement case information report, second executive case information report, तीन एग्जीक्यूटिव केस इंटीग्रिटी रिपोर्ट और चौथा उपयुक्त में से कोई नहीं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हाल फिलहाल में वापस से इस पर रिव्यू हुआ है। हुआ ये था कि सुप्रीम कोर्ट ने कुछ दिनों पहले एक निर्णय दिया था कि ई सी I R की कॉपी देना आवश्यक नहीं है। ई सी I R में क्या लिखा हुआ है, ये जो अभियुक्त है जिसको गिरफ्तार किया जाएगा उसको बताना आवश्यक नहीं है। बट अब इसको रिव्यू करने के लिए सुप्रीम कोर्ट तैयार हो गया है क्योंकि बहुत ज़्यादा इसका प्रोटेस्ट हुआ था। इसमें होता है ये है कि जैसे एफ I R दर्ज होती है किसी अभियुक्त के खिलाफ, किसी के खिलाफ, तो उसको ये बताया जाता है कि उसके खिलाफ क्या जुर्म है, लेकिन ई सी I R में क्या जुर्म है ये बताया ही नहीं जाता। और दूसरा जो इसमें पी एम एल ए में एक दूसरा इशू ये है कि अगर आपको गिरफ्तार कर ले तो ये आपको प्रूव करना है कि आप सही हैं, ना कि ये सरकार को प्रूव करना है या एजेंसी को प्रूव करना है कि आप गलत हैं। जैसे पुलिस आपके खिलाफ केस बनाएगी और केस को प्रूव करेगी विद एविडेंस, लेकिन इसमें जस्ट उल्टा है, इसमें विद एविडेंस आपको प्रूव करना है आप इनोसेंट है, तभी आप छोड़े जाएंगे। तो इसकी फुल फॉर्म देख लेते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा आप समझिए इन्फॉर्मेशन ये न्यूज़ में रह रही है, ये बहुत ज़्यादा इस पर डिस्कशन चल रहा है, इसलिए पूछा जा सकता है। तो इसका आंसर है first, enforcement case information report, E C I R, पहला ही है।
क्वेश्चन फोर, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? ऑप्शन है M Jagdish Kumar, S Rajesh Kumar, L Sanjeev Kumar और उपयुक्त में से कोई नहीं। बहुत सीधा सा आंसर है, current affairs में इसलिए पूछा गया। इसका सही आंसर है M Jagdish Kumar. Question five, Bharat 2022 तक कितने गीगावाट पवन ऊर्जा स्थापित करेगा? देखिए ये एनवायरनमेंट का क्वेश्चन है और current affairs का क्वेश्चन भी है, इसलिए इसको किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, भले आप किसी लेवल की तैयारी कर रहे हो, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। और 2030 तक इंडिया ने डिसाइड किया कि जो आधी बिजली है उसका प्रोडक्शन जो होगा फॉसिल फ्यूल से उसके थ्रू नहीं होगा, जैसे पेट्रोलियम, कोल वगैरह इनके थ्रू नहीं होगा। बेसिकली इंडिया में जो सबसे ज़्यादा बिजली का उत्पादन होता है वो कोयले के थ्रू होता है, तो उसको इंडिया कम करने की कोशिश कर रहा है। और इंडिया कोशिश करेगा 2030 तक जैसे पानी वगैरह जो होते हैं, जो नॉन फॉसिल होते हैं, पवन ऊर्जा, इनके थ्रू बिजली का प्रोडक्शन या उत्पादन करेगा। तो ऑप्शन देख लेते हैं कि 2022 तक, यानी 2022 के अंत, 2022 तो अभी चल रहा है, यानी दिसंबर तक कितने गीगावाट पवन ऊर्जा यानी विंड पावर स्थापित कर देगा, इंस्टॉल कर देगा कैपेसिटी। ऑप्शन है सत्तर गीगावाट, अस्सी गीगावाट, साठ गीगावाट, उपयुक्त में से कोई नहीं। और इसका सही आंसर है साठ गीगावाट। और आपको मैं एक इन्फॉर्मेशन और बता दूं कि इंडिया ने चालीस गीगावाट जो है पवन ऊर्जा वो स्थापित कर दी गई है, यानी इतनी पवन चक्कियाँ लगा चुका है। क्वेश्चन सिक्स, एक राष्ट्र एक उर्वरक योजना एक नई योजना ही है, one nation one fertiliser English में बोलते हैं। एक राष्ट्र एक उर्वरक योजना का नाम क्या है? ऑप्शन है प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना, सेकंड जननायक भारतीय जन उर्वरक परियोजना, तीसरा किसान खुशहाल जन उर्वरक परियोजना। उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही आंसर है प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना। और इसका बहुत प्रोटेस्ट हो रहा है क्योंकि इसमें, इसमें ऐसा लग रहा है कि प्रधानमंत्री अपना ही प्रमोशन कर रहे हैं और अपनी पार्टी का प्रमोशन कर रहे हैं, तो इस पर जो अपोजिशन पार्टीज हैं उन्होंने काफ़ी प्रोटेस्ट किया है। देश का पहला स्वदेश निर्मित विमान वाहक पोत का नाम क्या है? ऑप्शन है विक्रम, सेकंड विक्रांत, तीसरा विजय और चौथा उपयुक्त में से कोई नहीं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारी सेफ्टी के लिए, ख़ास तौर से जो हमारे जो जल सेफ्टी है, जो समुद्र तट है उसकी सेफ्टी के लिए। जो नेवी में एक नया विमान वा, निर्मित विमान वाहक पोत लिया गया है, इसका मतलब उसको नेवी में ने ले लिया है, यानी पहले वो बन रहा था, अब वो नेवी ने ले लिया, उसको जो नेवी में अपनी सेवाएं देना है उसने शुरू कर दिया है। तो इसका नाम बताइए। ऑप्शन है विक्रम, सेकंड विक्रांत, तीसरा विजय और चौथा उपयुक्त में से कोई नहीं। और इसका सही आंसर है विक्रांत। क्वेश्चन एट, स्वदेश में विकसित नौवहन प्रणाली। देखिए नेविगेशन सिस्टम जैसे जीपीएस प्रणाली होती है, ऐसे ही इंडिया ने भी एक अपना जीपीएस बनाया हुआ है।
लेकिन वो लोगों के इस्तेमाल के लिए नहीं है, इंडिया उसको इस्तेमाल करता है जैसे हवाई जहाज़ वगैरह के लिए तो है, और लोगों के लिए उस, उसको अभी तक खोला नहीं गया है। तो इस नौवहन प्रणाली का नाम क्या है? गगन, अजय, विजय या उपयुक्त में से कोई नहीं। और सही आंसर है गगन। ये बहुत पुराना है, लगभग 2008-9 के आसपास इंडिया ने विकसित करा था और तब से इसके बारे में कई क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, कई exams में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। और अभी हाल फिलहाल में वापस से न्यूज़ में है, क्योंकि बोइंग एक कंपनी है, इंटरनेशनल कंपनी जो हवाई जहाज़ बनाती है, उसको इंडिया ने छूट दी है कि वो उसमें गगन नेविगेशन सिस्टम है वो ना लगाए। अदरवाइज़ क्या हो रहा था कि इंडिया में जो भी प्लेन्स वगैरह आ रहे हैं उनमें गगन नेविगेशन सिस्टम लगाया जा रहा है। क्वेश्चन नाइन, केंद्रीय साहित्य अकादमी द्वारा राजस्थानी बाल साहित्य पुरस्कार किसे दिया जा रहा है? ये आज के अखबार की खबर है। अगर आपने पढ़ के इसका सही आंसर दे रहे हैं तो वेल एंड गुड है, और नहीं दे रहे हैं तो आपको फिर अखबार पढ़ने की बहुत बहुत आवश्यकता है। इसका सही आंसर है विश्वामित्र दधीच, जो पहला है वही इसका सही आंसर है। विश्वामित्र दधीच को किस कृति के लिए राजस्थानी बाल साहित्य पुरस्कार दिया जा रहा है? थोड़ा क्वेश्चन होगा तो ऑप्शन है आपरो आशियाना, दो मछलियारा आंसू, तीन आसमान आसमान रो बादल, और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो विश्वामित्र दधीच को राजस्थानी बाल साहित्य पुरस्कार तो मिल रहा है, और लेकिन किस कृति के लिए दिया जा रहा है वो है सेकंड मछलियारा आंसू। क्वेश्चन इलेवन, किस भारतीय को हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ईडी बनाया है? इंडिया के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट खबर है और ये इस तरह के क्वेश्चन जो हैं exams में जरूर पूछे जाते हैं पर्सनालिटीज़ के बारे में, खासतौर से जो इंटरनेशनली इंडिया को रिप्रेजेंट करती है, कोई काफ़ी नाम बड़ी बात होती है। ऑप्शन है doctor Krishnamurthy Subramaniam, doctor Rashmi Vashisht, doctor Krishnakant Ayyappa और चौथा उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है डॉक्टर कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। इसके साथ ही आज के ये टेस्ट कंप्लीट होता है या current affairs का जो पार्ट है कंप्लीट होता है, बट आप इसको पूरा याद करना ना भूलिएगा। और हमारे जो प्लेलिस्ट है उसमें आप देख सकते हैं और, और भी कई पार्ट्स हैं, जैसे जो Rajasthan High Court के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए इंग्लिश के चैप्टर्स ऑलरेडी अपलोडेड हैं। अगर आप first grade second grade के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सूचना प्रणाली प्लस साइकोलॉजी और उससे रिलेटेड जितने भी आपके सिलेबस से रिलेटेड है वो टॉपिक्स हमने अपलोड कर दिए हैं, तो आप उनको देखना ना भूलें। Thank you.